Hi everyone and welcome to educaptain. So the Tiger King का ये हमारा Part 2 है। इससे पहले पार्ट 1 के अंदर मैं विस्टास बुक का आपको फर्स्ट पार्ट और सेकंड पार्ट कंप्लीट करा चुका हूँ। आज जो हमारा Part 2 है इसके अंदर मैं विस्टास का आपका थर्ड पार्ट, फोर्थ पार्ट और फिफ्थ पार्ट कंप्लीट कराने वाला हूँ। Then the Tiger King का हमारा पार्ट थर्ड भी आएगा जिसके अंदर मैं सिक्स्थ पार्ट आपका कंप्लीट करा रहा हूँ। तो बिना समय वेस्ट के चैप्टर की तरफ आगे बढ़ते हैं और चैप्टर में आगे बढ़ने से पहले इस चैप्टर के प्रॉपर क्वेश्चंस, आपकी प्रॉपर समरी चैप्टर की, एक्सट्रैक्ट बेस्ड क्वेश्चंस, आपके पैरेलल बेस्ड क्वेश्चंस, देन उसके बाद आपके एमसीक्यू टाइप क्वेश्चंस, हर टाइप के क्वेश्चंस जो है वो मैंने एप्लीकेशन पर डाले हुए हैं। आपको educaptain के एप्लीकेशन प्ले स्टोर ऐप और ऐप स्टोर से डाउनलोड करनी है। वहाँ पे आपको फ्री कोर्स के अंदर जाना है और फ्री कोर्स के अंदर आप इसके प्रॉपर नोट्स वहाँ से ले सकते हो, बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट, आपको कोई भी पैसा पे नहीं करना है। आगे बढ़ते हैं, बिना समय वेस्ट के हमारे चैप्टर की तरफ बढ़ते हैं। Crown Prince Jang Jang Bahadur grew taller and stronger day by day. अब जो हमारे, अ, जो प्रिंस थे वो पहले बच्चे थे, अब वो, अ, दिन प्रतिदिन जो है बड़े होते जा रहे हैं और स्ट्रांग होते जा रहे हैं। No other miracle marked in his childhood days apart from the event already described. वो यहाँ पे कह रहे हैं कि बचपन में जो भविष्यवाणी हुई थी उसके बाद अभी तक कोई और चमत्कार नहीं हुआ है। अगर आपको चम-, अ, भविष्यवाणी के बारे में नहीं पता, इसका मतलब है कि आपने पार्ट 1 नहीं देखा है, पार्ट 1 जरूर देखिएगा। आगे देखो, the boy drank the milk of an English cow. यार देखो, हमेशा से ना आज भी इनफैक्ट ये वही चलन है जो कि चलता आ रहा है इंडिया में ना। एक ऐसा रहा है कि जो इंग्लिश चीज़ें हैं, जो ब्र-, अ, बाहर की फॉरेन ब्रांड वाली चीज़ें हैं, वो काफ़ी अच्छी जो है वो मानी जाती थी पहले के ज़माने से, और आज भी जो है वो वही ट्रेंड जो है वो फॉलो होता आ रहा है। तो उस वक्त क्या था, वो इंग्लिश काउ का जो है वो दूध पीते थे। Was brought up by English nanny. उनकी जो नैनी थी, अ, जो उनकी देखभाल करती थी वो भी इंग्लिश थी। उनके टीचर जो थे वो भी इंग्लिश थे, और वो, अ, बाय इंग्लिश मैन, जो कि, अ, उनको पढ़ाई जो की जाती थी वो एक अंग्रेज़ के द्वारा की जाती थी, जो कि उनको इंग्लिश में ही कराते थे। And saw nothing but English film, और वो सिर्फ और सिर्फ इंग्लिश मूवीज़ ही देखा करते थे। ठीक है, exactly the crown princes of all the other Indian states did. India के बाकी के स्टेट्स के जो क्राउन प्रिंसेस थे, प्रिंस थे, वो सब भी यही इसी तरीके से पल, अ, पले बड़े होते थे। तो ये भी बिल्कुल सेम एग्जैक्टली उसी तरीके से पल बढ़ रहे हैं, मतलब कि प्रॉपर उनका जो देख रेख है वो इंग्लिश एनवायरनमेंट के अंदर ही हो, हो, होता जा रहा था। क्योंकि वही है, खुद को वेल्थी दिखाने का एक यही पहले जो है बड़ा चलन किया जाता था कि आप इंग्लिश ब्रांड्स यूज़ करो, आप इंग्लिश वाले लोगों की तरह जो है वो बोलो। इनफैक्ट मैं आपको देखूंगा कि एक ट्रेंड इंग्लिश के अंदर बहुत ज़्यादा है कि अगर आपके पास सरकारी नौकरी है तो इंग्लिश, इंडिया के अंदर बहुत ही, बहुत ही अच्छा उसको माना जाता है। आपको इस बारे में सोचना पड़ेगा कि चलन कहाँ से चलता आ रहा है। ये अंग्रेज़ों के टाइम पे जब उन्होंने हमें जो है गुलाम बनाया हुआ था, तो हम में से कोई इंडियन जब, अ, उनके लिए काम करता था, उनकी सरकार के अंदर काम करता था, तो वो रेड ड्रेस पहन के जाता था। तो हमारे सोसाइटी में आसपास बड़ी जो है वो एक, एक चर्चा हो जाती थी कि अरे वाह, ये सरकार के लिए काम कर रहा है, ये सरकारी आदमी है, सरकार के लिए काम कर रहा है। तो वही ट्रेंड जो है आज तक इंडिया में फॉलो होता आ रहा है। ठीक है, तो यहाँ पे देखना आगे क्या लिखता है। When he came at the age of 20, जब वो 20 साल के, अ, आसपास आए, मतलब 20 साल की उम्र में आए, the state which had been with the court of wards. Court of wards का मतलब क्या होता है?
जब एक क्राउन प्रिंस मतलब कि अंडर एज होते हैं, वो 18 साल से कम उम्र के अंदर होते हैं, वो डिसीजंस लेने लायक नहीं होते, उनकी उम्र वो नहीं होती है, तो एक कमेटी बनाई जाती है जिन्हें हम क्या कहते हैं, कोर्ट्स ऑफ वार्ड्स कहते हैं, ठीक है। कोर्ट ऑफ वार्ड्स मतलब कि उस समय उस राज्य के जो डिसीजंस लिए जाते हैं वो कोर्ट ऑफ वार्ड्स ही लेती है। तो अब ये क्या था, which had been, जो ये हमारा प्रतिबंधपुरम था, ये जो है कोर्ट ऑफ वार्ड्स के हाथ में था, until then came into his hands. जब वो 20 साल की उम्र में आए तो उनके हाथ में वो राज्य सौंप दिया गया, ठीक है। अब आगे देखो, but everyone in the kingdom remembered the astrologers prediction. सबको जो है वो एस्ट्रोलॉजर्स ने जो प्रेडिक्शन की थी कि इनको जो है वो टाइगर ही मारेगा, वो सबको पता थी। Many continue to discuss the matter, बहुत सारे जो है वो, अ, इस मैटर को डिस्कस भी करते थे। Slowly it came to the Maharaja ears, धीरे धीरे महाराजा के कान में आई। There were innumerable forest in Pratibandhapuram state, they had tigers in them. तो प्रतिबंधपुरम में काफ़ी सारे जो है फॉरेस्ट थे जिनके अंदर टाइगर्स भी बहुत सारे थे। The Maharaja knew the old saying, you may even, uh, you may kill even a cow in self defence, there could be certainly no objection to killing the tigers in self defence. यार देखो, इंडिया के अंदर जो है काउ की हमेशा से पूजा जाती है, हम काउ को एक माँ के नाम से जो है वो जानते हैं। तो ये कहा जाता है कि अगर सेल्फ डिफेंस में आपसे काउ की भी डेथ हो जाती है तो वो भी जो है वो माफ़ कर दी जाती है। तो सेल्फ डिफेंस में टाइगर को मारने में क्या बुराई है, ऐसा जो है राजा ने सोचा। Then उसके बाद आगे क्या देखो, the Raja was thrilled beyond measure when he killed the first tiger. तो जो राजा थे उनकी छाती चौड़ी एकदम, और वो कह रहे हैं बिल्कुल बिल्कुल बढ़िया तरीके से, बहुत ज़्यादा खुश है कि आज मैंने पहला जो है वो टाइगर मार दिया। तो मतलब कि उन्होंने टाइगर मारना शुरू कर दिया है। He sent the straight, uh, he uh, sent for the straight astrologer and showed him the dead beast. उन्होंने जो है वो एस्ट्रोलॉजर को बुलाया और डेड बॉडी की, जो टाइगर की डेड बॉडी है, उन्हें दिखाई। What do you say now? He demanded. उन्होंने क्या, अब तुम क्या कहोगे? राजा ने कहा ऐसा, Your Majesty may kill 99 tigers in exactly the same manner, but the astrologers drawed. तो यहाँ पे देखो, ये यहाँ पे ये your majesty जो यूज़ किया जा रहा है, पहले के टाइम पे राजा के सामने सब झुककर ही बोलते थे कि माय लॉर्ड, माय मेजेस्टी, आप भले ही 99 टाइगरों को इस तरीके से जो है वो मार दोगे, लेकिन उनकी ज़बान थोड़ी सी फिर लड़खड़ाई, वो डरे हुए थे। बट what, राजा कहते हैं, फिर क्या, बिना डर के बोलो, speak without fear. But you must be very careful with the hundred tiger. वो यहाँ पे जो हमारे, अ, एस्ट्रोलॉजर होते हैं वो बोलते हैं कि आपको उस सौवें टाइगर से भी जो है वो बच के रहना पड़ेगा, ठीक है। फिर उसके बाद राजा क्या कहते हैं, what if the hundred tiger were also killed. वो कहता है कि क्या होगा अगर मैं सौवें, अ, टाइगर को भी इसी तरीके से मार दूँ। Then I will tear up all my books of astrology, set fire on them and, वो कहते हैं कि उसके बाद मैं अपनी जितनी भी किताबें एस्ट्रोलॉजी की है उन सबको फाड़ दूँगा, उनमें आग लगा दूँगा और I shall cut off my tuft. Tuft होते ही जो आ, ऐसा प्रिस्ट के अंदर क्या किया जाता है, आ, जो आ, हमारे पंडित लोग होते हैं उनकी सर की जो चोटी होती है वो बहुत पवित्र होती है, उनकी बहुत इज्जत जो है हिफाजत से वो रखते हैं। कहते हैं कि मैं इसको काट दूंगा, मैं अपने जो बाल है वो छोटे करा दूंगा और मैं एक इंश्योरेंस एजेंट बन जाऊंगा। कहता है कि मैं ये सब छोड़ दूंगा, मैं अपनी चोटी काट दूंगा, अपने बाल छोटे करा लूंगा और मैं एक इंश्योरेंस एजेंट बन जाऊंगा। The astrologer finish on a incoherent note. Incoherent note मतलब कि बड़े ही बड़े बड़े कंफ्यूज नोट पर उन्होंने ये बात छोड़ दी। ठीक है, बात आ रही सामने। आगे देखो, इसी के साथ हमारा Part 2 जो है वो खत्म होता है। पार्ट 3 के अंदर क्या होता है आगे, from the day onwards it was celebration time for all the tigers inhabiting in Pratibandhapuram. उसके बाद क्या हुआ, जितने भी टाइगर्स प्रतिबंधपुरम के थे उनके लिए एक सेलिब्रेशन का टाइम आ गया। क्यों आ गया सेलिब्रेशन के टाइम, इस बात को समझो। The state ban tiger hunting by anyone except the Maharaja. पहले के लोग क्या करते थे कि वो टाइगर्स, मैंने आपको बताया ना पहले क्या चलन चलता हुआ आ रहा था कि वो जो है लोग बाग गोलियों से मारते थे उन्हें, जितने भी इंग्लिश मैन होते थे वो गोलियों से मारते थे और उनके साथ फोटो जो है वो क्लिक करवाने में उनकी शान और शौकत बढ़ती थी। तो राजा ने अपने एरिया के अंदर प्रतिबंधपुरम के अंदर क्या किया कि वहाँ पे बैन लगा दिया, तो कि सिर्फ उसको जो है सिर्फ और सिर्फ राजा ही मार सकते और कोई भी नहीं मार सकता। A proclamation was issued to the effect that if anyone dared to fling so much as stone at the tiger, all his wealth and property would confiscated. अगर किसी ने टाइगर की तरफ पत्थर मारने की भी कोशिश करी तो उसकी जितनी भी प्रॉपर्टी है, उसका जितना भी जो पूंजी है वो सब की जो जो है जब्त कर ली जाए। कन्फिस्केटेड का मतलब होता है जब्त कर लेना। बात आ रही समझ में? ऐसा एक प्रोक्लेम जो है वो एक नोटिस आप समझ सकते हो, ऐसा दिया गया पूरे प्रतिबंधपुरम में। बात आ रही समझ में? ठीक है। The Maharaja vowed he would attend all the other matters only after killing the hundred tigers. उन्होंने एक शपथ ली कि मैं जितने भी मुद्दे हैं प्रतिबंधपुरम के इसके अंदर बाद में पढ़ूंगा, बट सबसे पहले मैं सौ के सौ टाइगर को मारूंगा। ठीक है, उनका आप डेडिकेशन देख रहे हो मारने के लिए टाइगर्स को कितना ज़्यादा है। Initially the king seemed well set to realise his ambition. ठीक है, वो पहले बहुत ज़्यादा एम्बिशन से भरे हुए थे कि भाई मैं मार दूंगा मारूंगा। No, not that he face not danger, ऐसा नहीं कि उन्होंने डेंजर्स फेस नहीं किए। There were times when the bullet miss his marks, बहुत से ऐसे टाइम्स रहे हैं जब उनकी जो बंदूक है वो उनके निशाने से चूकी है। The tiger leapt upon him and he fought the beast with his bare hands. जो उनकी बंदूक जो है वो निशाने से हटी है, उनकी गोली जो निशाने से हटी है और टाइगर उन पर झपटा है और उन्होंने सिर्फ और सिर्फ अपने हाथों से जो है वो लड़ाई करी है। Each time it was Maharaja who won, और हर बार क्या होता था, सिर्फ महाराजा ही जीतता था। इनफैक्ट वो अपने हाथ से भी टाइगर को मार देते थे। बात आ रही समझ में? आगे देखते हैं।
कहता है at another time he was in danger of his losing his throne. एक समय ऐसा आया जब वो अपने राज्य को खोने के जो है संकट में आ गए। कैसे आ गए? A high ranking British officer visited Pratibandapuram. एक हाई रैंक के जो ब्रिटिशर्स थे, गोरे लोग थे, वो प्रतिबंधपुरम के अंदर एक बंदा आया, ठीक है, बहुत हाई रैंक पे था वो बंदा। मैंने आपको बताया ना ये टाइम कौन सा था, ये वो टाइम था जब सारे राजा जो है वो ब्रिटिश के अंडर आ चुके थे, ठीक है, बड़े डर के रहते थे ब्रिटिश से। He was very fond of hunting tigers. जो वो गोरा बंदा था, हाई रैंक का जो ऑफिशियल बंदा था, वो उसको बड़ा मज़ा आता था हंटिंग करने, वो उसको पसंद था ये करना। And fonder of being photograph with tigers he had shot. और, और उससे ज़्यादा वो ज़्यादा, उससे भी ज़्यादा वो इस चीज़ के लिए फॉन्ड ऑफ था कि वो टाइगर की जो मरी हुई बॉडी है उसके पास खड़ा हो अपनी बंदूक लेकर, ठीक है। As usual he wish to hunt tigers in Pratibandapuram. और वो क्या चाहता था कि वो प्रतिबंधपुरम में भी टाइगर्स को मारे। But the Maharaja was firm in his resolve. But जो उसके महाराजा थे वो अपने जो उन्होंने निश्चय लिया हुआ था उसमें बड़े डटे हुए थे। रिफ्यूज द परमिशन, उन्होंने परमिशन नहीं दी। I can organise any other hunt. ये राजा कहते हैं कि मैं आपके लिए कोई दूसरा शिकार जो है वो अरेंज कर देता हूँ। You may go on boar hunt. आप जो है जंगली सुअर होता है उसका हंट कर सकते हो, आप जो है एक, एक चूहे का हंट कर सकते हो, आप इवन मॉस्किटो का, मच्छर तक का हंट कर सकते हो। But the tiger hunt that's impossible. ये राजा बोलते हैं कि आप चाहो तो जंगली सुअर मार दो, मच्छर मार दो, चूहा मार दो, पर एक टाइगर को मारोगे ऐसा नहीं होने का, ऐसा नहीं हो सकता, ठीक है। क्यों? क्योंकि राजा को ही मारना था, ठीक है। The British officer secretary send word to Maharaja through the Diwan. अब उन्होंने क्या भेजा, एक लेटर, वर्ड का मतलब एक लेटर भेजा, दैट द दुराई, दुराई होता है जब एक, एक हाई रैंक का बंदा हो जो होता है, जैसे किसी का सीधा हाथ, किसी का लेफ्ट हैंड, किसी का राइट हैंड होता है ना, जैसे कि जो भी, अ, उस वक्त प्रिंस रहे होंगे उसका कोई राइट हैंड लेफ्ट हैंड रहा होगा, तो वो था ये बंदा, ब्रिटिश ऑफिसर था, उसको दुराई कहते थे, ठीक है। तो यहाँ पे ये क्या कह रहे हैं, the British officer secretary send the word to Maharaja that the Diwan, uh, through the Diwan that the Durai himself did, uh, did not have to kill the tiger. वो कह रहे हैं कि जो, जो गोरा बंदा है, जो ऑफिसर है, वो र-, किल, राजा को नहीं, उसको टाइगर को नहीं मारेगा। The Maharaja could do the actual killing, महाराजा खुद टाइगर को मारे। But what was important to Durai was a photograph of himself holding the gun and standing over the tiger's carcass. वो कह रहे हैं कि मार भले ही राजा लेंगे, बट जो ब्रिटिश बंदा है उसके लिए सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्या है कि वो टाइगर की बॉडी के पास अपनी बंदूक लेके खड़ा रहे, उसकी एक फ़ोटो क्लिक हो जाए, ठीक है। ये जो है, अ, ब्रिटिश बंदे का प्रस्ताव था। But the Maharaja would not agree even to this proposal. Maharaja इस प्रपोजल के लिए भी अग्री नहीं हुए। If he relent now, if he relented now, he would What would he do if other British turn up the tiger hunts. वो कह रहे हैं कि भाई वो इतना ज़्यादा बंदा अपने दृढ़ निश्चय करके बैठा था कि अगर मान लो इस बंदे को मैंने परमिशन दे दी, पहले क्या था ब्रिटिशर्स के अंदर भी बड़ी एक चाह थी कि वो भी जो है टाइगर को मारे, तो फिर अगर वो बंदा फ़ोटो खिंचवा खिंचवा के इधर उधर भेजता, ठीक है, मतलब इधर उधर लोगों को दिखाता, तो बोलते हैं कि आपने कहाँ मारा है इसको, वो बताता कि मैंने प्रतिबंधपुरम के अंदर इस टाइगर को मारा है। तो वो टाइगर, वो राजा कह रहे हैं कि भाई अगर मैंने इसको परमिशन दे दी तो अगर बाकी ब्रिटिश के बंदे आ गए तो मैं उन्हें कैसे रोकूंगा, ठीक है, उनका मन करके हंटिंग करने का, तो इसलिए उन्होंने मना ही कर दिया कि मैं ये भी नहीं करने दूंगा, ठीक है। तो उसके बाद क्या होता है, the Maharaja and the Diwan held deliberations over the this issue. उनके बीच में जो है कुछ, अ, चर्चाएं हुई, कुछ बातचीत हुई इसके बारे में। As a result a telegram was dispatch forthwith to the famous British company of jewellers in Calcutta. फिर क्या हुआ, इसके एज अ रिजल्ट क्या हुआ, जो राजा हैं उन्होंने एक बहुत ही फेमस ब्रिटिश कंपनी ज्वेलर्स की थी कैलकाटा के अंदर, उनको एक टेलीग्राम भेजा। पहले एक तरीके का इस तरीके से खत ही होता था, वो टेलीग्राम जो है वो भेजा जाता था, ऐसे पोस्ट वोस्ट लगा के इसके ऊपर प्रॉपर ये भेजा जाता था। कैलकाटा के अंदर उन्होंने भेजा। Send samples of expensive diamond rings of different designs. उन्होंने बोला, राजा ने टेलीग्राम के अंदर क्या लिखा हुआ था कि मुझे डिफरेंट डिफरेंट डिज़ाइंस के जो है एक्सपेंसिव डायमंड के रिंग्स जो है वो भेजो। सम फिफ्टी रिंग्स अराइव्ड, पचास रिंग ऐसी आई डिफरेंट डिफरेंट डिज़ाइंस की। The Maharaja sent the whole lot of lot to the Britishers office officers good lady. उन्होंने क्या करा, जो ब्रिटिशर का बंदा था उसकी वाइफ को वो जो है वो भेजा। The king and the minister expected the Duraisani, Duraisani मतलब कि उस ब्रिटिशर की वाइफ जो है, ठीक है, दुराई सैनी कहते थे, to choose one और two rings and send the rest back. वो चाहते थे कि उन पचास में से कोई एक दो रिंग जो है वो उनकी वाइफ जो है, वो ब्रिटिश ऑफिसर की वाइफ जो है वो सेलेक्ट कर ले, बाकी की अड़तालीस जो है वो भेज दे वापस। Within no time at all the Duraisani send her reply, thank you very much for for your gifts. <laughs> तो थोड़े टाइम बाद उनके पास एक रिप्लाई आता है, thank you so much for this gift. मतलब कि इसका मतलब ये है कि जो दुराई सैनी है, वो वाइफ जो है वो पचास के पचास रिंग उन्होंने वापस रख ली, वो इतनी ज़्यादा लालची है। यहाँ पे वो लालच शो किया जा रहा है और इसमें से ये पता चल रहा है कि अगर ब्रिटिश ऑफिसर की वाइफ खुश है तो ब्रिटिश ऑफिसर खुश है, ठीक है, बात आ रही समझ में। In two days a bill of three lakh rupees came from the British jewellers. दो दिन के अंदर अंदर तीन लाख रुपए का बिल आया। हालांकि ये जो तीन लाख रुपए का बिल है, इस आज के ज़माने में इसकी कोई वैल्यू नहीं है, बट अगर आप इसको उस टाइम फ्रेम के अंदर बात करो तो उस समय बहुत बड़ी बात होती थी, बहुत ज़्यादा बड़ी बात होती, ठीक है। The Maharaja was happy that though he had lost three lakh rupees he had manage to retain his kingdom. वो कह रहे कि भले ही मुझे तीन लाख रुपए जो है वो देने पड़ गए, बट एटलीस्ट मैंने अपने राज्य को बचा लिया, ठीक है। राज्य को तो खैर क्या बचा लिया, उसने खुद को बचा लिया कि टाइगर को मैं मारूंगा, ठीक है। आगे देखते हैं, इसी के साथ हमारा चैप्टर, अ, थ्री जो है बुक का वो खत्म होता है। इसका चैप्टर पार्ट फोर ये हम स्टार्ट करते हैं।
The Maharaja tiger hunt continue to be highly successful. तो उनके जो हंटिंग थी वो बहुत सही चल रही थी, बहुत तड़ातड़ तड़ातड़ वो जो टाइगर्स को मार रहे थे। कितने मार रहे थे? Within ten years he was able to kill seventy tigers. दस साल के अंदर सत्तर जो टाइगर्स थे उन्होंने मार दिए। And then an unforeseen hurdle brought his mission to a standstill. एक अलग ही चीज़ जो कि उन्होंने सोचा भी नहीं था, ऐसा कुछ सीन जो उनके सामने आया। The tiger population became extinct in forest, in forest of Pratibandapuram. जो टाइगर की पॉपुलेशन थी वो कम होती चली गई। Who knows whether the tigers practice the birth control और कमिटेड हाराकिरी। वो कह रहे कि भाई, अ, यहाँ पे, यहाँ पे जो हमारे ऑथर है वो ये बड़े ही सटायर तरीके से लिख रहे हैं कि भाई क्या पता जो हमारे टाइगर्स है उन्होंने बर्थ कंट्रोल जो है अपना लिया या हराकिरी अपना लिया। हराकिरी का मतलब होता था कि, अ, एक तरीके से सु-, सु-, सुसाइड, कि टाइगर जो है खुद को मार रहे हैं। और simply ran away from the state because they desire to be shot by British hand alone. क्या पता है वो जो है राज्य से भाग गए हो क्योंकि टाइगर चाहते हो कि मुझे जो है अंग्रेज़ों के हाथों से ही मरना है। यहाँ पे सटायर फिगर ऑफ स्पीच जो यूज़ हो रही है, उन्होंने बहुत बड़ा मुद्दा जो है वो यहाँ पे रखा है बहुत ही फनी वे के अंदर। ठीक है, हमारे जो ऑथर है कल्कि जी, बहुत फनी वे के अंदर उन्होंने रखा है कि यार टाइगर की इत-, उन्होंने इतने टाइगर मार दिए कि अब वहाँ पे जो है टाइगर ख़त्म ही हो गए। बात आ रही समझ में? अब आगे देखो, one day the Maharaja sent for the Diwan. ए, उन्होंने महाराजा ने जो है दीवान को बुलाया। दीवान साहेब, aren't you aware that the that the fact that, uh, are you, uh, aren't you aware the fact that 30 tigers still remain to be shot down by this gun of mine? यहाँ पे राजा कह रहे हैं कि तुम्हें ये बात पता नहीं है कि अभी भी इस बंदूक से तीस जो हमारे, uh, टाइगर्स है वो और मरने। He asked brandishing his gun, वो अपनी बंदूक दिखाते हुए कह रहे हैं। Shuddering at the sight of the gun, मतलब बड़े डरते हुए उन्होंने बंदूक को देखा दीवान ने। The Diwan cried out, वो रो पड़े। Your majesty I am not a tiger. वो कह रहे कि योर मैजेस्टी मैं टाइगर नहीं हूँ। मतलब उन्होंने बंदूक दिखाते हुए बोला ना कि तुम्हें नहीं पता कि अभी इस बंदूक से जो तीस टाइगर और मरने, उन्हें लग रहा है कि ये मुझे ही मार लेंगे। वो कह रहे हैं कि दि-, अ, महाराजा मैं, मैं टाइगर नहीं हूँ। Which idiot call you the tiger. वहाँ पे राजा कह रहे हैं किस, किस, किस मूर्ख ने कहा है कि तुम टाइगर हो। And I am not a gun, मैं बंदूक भी नहीं। मतलब उनकी बड़बड़ाहट देख रहे हो, हड़बड़ा कितने कि मैं तो बंदूक भी नहीं हूँ। You are neither utter, you are neither a tiger nor, nor gun. यहाँ पे हमारे महाराज कह रहे भाई ना तू गन है ना ही तू टाइगर है। Diwan Sahib I summon you here for a different purpose, I have decided to get married. Diwan Sahib मैंने आपको बुलाया है किसी और मुद्दे के लिए, और वो मुद्दा ये कि मुझे शादी करनी है। ठीक है। The Diwan began to babble even more, वो और, वो और बड़बड़ाने लगे। Your majesty I have two wives already, if I marry you. वो कह रहा है कि मेरी तो ऑलरेडी दो, दो बीवियां हैं, मैं आपसे शादी करूं तो वो, मतलब बड़बड़ाहट, इतनी बड़बड़ाहट आ गई उनके मुंह पे।
Don't talk nonsense. यहाँ पे हमारे महाराजा कह रहे हैं कि भाई पागल हो गया क्या, कैसी बचकानी बातें कर रहा है। Why should I marry you, मैं तुमसे शादी क्यों करूँगा। What I want is tiger, मुझे टाइगर चाहिए। Your majesty please think it over, your ancestor were married to swords, if you like marry the gun. वो कह रहे हैं कि मतलब इतनी बड़बड़ाहट हो रही है उनके मुंह में कि भाई आपके एंसेस्टर्स ने तो जो है वो, अ, स्वॉर्ड से, भालों से लड़ाई, तलवारों से शादी की है, आप गन से कर लो। A tiger king is more than enough for this state. वो कह रहा है कि अ Tiger King, अ, जो है इस स्टेट के लिए बहुत ज़्यादा पर्याप्त है। It doesn't need, uh, it doesn't need a tiger queen as well. अच्छा, वो यहाँ पे ये कह रहा है, यहाँ पे दीवान इतना बड़बड़ा गया कि उसको लग रहा है कि यहाँ पे जो हमारे राजा हैं वो एक किसी फीमेल टाइगर से शादी करके उसको यहाँ पे जो है वो रानी बना, बना के लाने वाले। वो कह रहे हैं कि एक Tiger King ही इनफ है यहाँ पे, आप टाइगर क्वीन थोड़ी ना लेके आ रहे हैं यहाँ पे। मतलब इतनी बड़बड़ाहट जो है यहाँ पे दिखाई जा रही है। ठीक है, आगे देखो, the Maharaja gave loud crack of laughter. ठीक है, उन्होंने बहुत ज़्यादा बहुत तेज़ हंसे वो। I am not thinking of marry either a tiger और अ गन। मैं ना ही किसी टाइगर से शादी करने का सोच रहा हूँ, ना ही किसी बंदूक से शादी करने का सोच रहा हूँ। But a girl from the ranks of human beings. वरना मैं जो है एक, अ, फीमेल से ही जो है एक गर्ल जो कि, अ, ह्यूमन ही होती है उससे ही शादी करूँगा। ठीक है, first you may draw up statistics of tiger populations in the different native states. वो कह रहे हैं मेरे राज्य के आसपास के, अ, नेटिव स्टेट्स के अंदर देखो कि वहाँ पे कितनी पॉपुलेशन टाइगर की है। Next you may investigate if there is a girl I can marry in the royal family of the state with the large tiger population. ओ, यहाँ पे राजा ये कह रहे हैं, मतलब उनका ये देखो, उनका इंटेंशन टाइगर को मारने का इतना है कि मेरे राज्य के अंदर अगर टाइगर खत्म हो गए हैं तो अब मैं अपने आसपास के राज्य के अंदर देखूंगा, जहाँ पे भी ज़्यादा शाद, जहाँ पे, जहाँ पे भी ज़्यादा टाइगर की पॉपुलेशन होगी, मैं उस राज्य की जो है एक रॉयल फैमिली के अंदर जो है वो शादी कर लूँगा, सो that वो राज्य का और मेरे राज्य का तालमेल जो है वो अच्छा हो जाए और मैं उस राज्य के भी टाइगर मार पाऊँ, क्योंकि अभी भी तीस टाइगर मारने और प्रतिबंधपुरम के अंदर सत-, सत्तर टाइगर मारने के बाद जो है वो टाइगर्स बचे ही नहीं है। ठीक है, the Diwan followed his order. दीवान ने उसके ऑर्डर फॉलो किए। He found the right girl from the state which he possessed the large number of tigers. उन्होंने ढूंढ दी वो girl. Maharaja Jang Jang Bahadur killed five और six tigers each time his he visited his father in law. जब भी वो अपने ससुर के पास जाते थे मिलने के लिए, अपने ससुराल जाते थे राजा मिलने के लिए, तो वहाँ पे एटलीस्ट पाँच से छः टाइगर मार के ही आते थे। In this manner ninety nine tiger skin adorned the wall of reception hall of the Prati-, Pratibandhapuram palace. इस तरीके से उन्होंने निन्यानवे टाइगर जो है वो प्रतिबंधपुरम का जो हॉल है वहाँ पे ऐसे लगा रखे थे दीवारों पे। बात आ रही समझ में? तो हमारे फिफ्थ तक इतना ही पार्ट है, इससे आगे की कहानी हम जो है वो नेक्स्ट पार्ट के अंदर जानेंगे। बाकी यस, सी यू ई टी का अगर आप प्रिपरेशन करना चाहते हो, बहुत जल्दी इंग्लिश का बहुत डेप्थ के अंदर फ्रॉम ज़ीरो से लेके बेसिक एडवांस लेवल तक, बेसिक से एडवांस लेवल तक आपका कोर्स है वो लॉन्च होने वाला है, जिसके अंदर आपके बुक सेट, आपके लेक्चर्स, आपके लाइव क्लासेस, डाउट सपोर्ट, सब चीज़ का इंतजाम ऑलमोस्ट कर रखा है। बहुत जल्दी लॉन्च करने वाला हूँ। अगर आप ये वीडियो बाद में देख रहे हो तो तब तक लॉन्च हो चुका होगा। आपके डिस्क्रिप्शन बॉक्स के अंदर या फिर फर्स्ट कमेंट के अंदर जो है आपको हमारी एप्लीकेशन का लिंक मिल जाएगा या फिर हमारा नंबर मिल जाएगा, जहाँ पे आप बैच से रिलेटेड इन्फॉर्मेशन ले सकते हो। आई होप आपने इस वीडियो को एंजॉय किया होगा। मिलता है इसी किसी नेक्स्ट वीडियो के अंदर, मुझे दीजिएगा इजाज़त। Till then bye and take care.